नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। देश के दो हिस्सों में, जम्मू और उन्नाव जो उत्तर प्रदेश में है, दो जघन्य अपराध होते हैं और उनका एक बड़े ही स्तर पे सांप्रदायिकरण हो रहा है। इसी सब मुद्दों पे चर्चा करने के लिए उर्मिलेश एक बार फिर से हमारे साथ मौजूद हैं। उर्मिलेश, NewsClick में एक बार फिर से आपका स्वागत है। कठुआ से शुरू करते हैं पहले कि एक आठ साल की बच्ची के साथ का रेप होता है और ये रेप किस लिए किया जाता है कि कम्युनिटी को डराने के लिए, और उसके बाद जो लगातार इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे हैं कि तिरंगा यात्राएं निकाली जा रही हैं और बार एसोसिएशंस के लोग आके कह रहे हैं कि जो कल्प्रिट हैं उनके अगेंस्ट आप चार्जशीट क्यों फाइल कर रहे हैं। ये आखिर ये जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा भाजपा सरकार ने दिया था, क्योंकि ये जो Hindu Ekta Manch की रैली है इसमें भाजपा के लोग आ रहे हैं तिरंगा झंडा लेके ये डिमांड उठाते हुए, तो इस नारे का क्या हुआ आखिरकार?
देखिए, नारे की जो स्थिति है वो मतलब ये महज कागजी या मुंह पे मुंह जुबान से निकलने वाले कुछ शब्द भर हैं, असलियत कुछ और है। और सच पूछिए तो आज़ादी के बाद इतनी भयानक किस्म से काम करने वाली सरकार मैंने अभी तक नहीं देखी। हालांकि हमारा जन्म आज़ादी के काफ़ी बाद हुआ था, लेकिन जो रिकॉर्ड्स हैं हिस्टोरिकल, जो हम मीडिया में रिकॉर्ड्स देखते हैं, अखबारों में, मैगजीन्स में, जो सुनते हैं आधुनिक इतिहास के लेखकों के ज़रिए, ऐसी भयावह तस्वीर मैंने किसी शासन की आज तक नहीं देखी। देखिए, कठुआ की घटना हमारे राजधानी के लिए, राष्ट्रीय राजधानी के लिए इस महीने की, आ, इस महीने में दूसरे सप्ताह से ये बड़ी खबर बनी है, और वो भी उन्नाव के घटना के साथ ही जुड़ी, पता नहीं कैसे। ये जनवरी की घटना है और वहाँ के जम्मू के कुछ एक अखबारों में यह खबर छपती रही और ज़्यादातर जो जम्मू से निकलने वाले अखबार हैं इसको उसी वक्त से कम्युनलाइज करते रहे। उसकी वजह ये थी कि जम्मू में जो डोमिनेंट पॉलिटिकल फोर्स है वो भारतीय जनता पार्टी है, वो संघ है, वो विश्व हिंदू परिषद बजरंग दल है। तरह तरह के समय समय पर ये प्लेटफॉर्म बना लेते हैं। और ताजुब ये होगा कि ये बकरवाल कम्युनिटी जो वहाँ की है, <clears throat> जिसके लोग घुमंतु हैं जनरली, और कई बार वो जब गर्मियाँ आती हैं तो जाकर फिर बस जाते हैं उस इलाके में जहाँ के वो होते हैं, और नहीं तो फिर घूमते रहते हैं कई जगहों पर, गर्मियों में निकल जाते हैं, जाड़े में आकर बस जाते हैं, ऐसा होता है। अब मेरा ये कहना है कि आ, ये सभी संजोग बस मुस्लिम हैं, क्योंकि जम्मू कश्मीर की जो आबादी में गुजर और बकरवाल हैं वो दोनों सौ फीसदी मुस्लिम हैं। गुजर और बकरवाल में बहुत बारीक फ़र्क है। बकरवाल वे लोग हैं जो घुमंतु हैं और अपने मवेशी के साथ, खासकर बकरी और भेड़ वगैरह के साथ घूमते रहते हैं। गुज्जर स्थायी तौर पे जो बासिंदे हैं वो हैं। अब ये जो घटना घटी है, जो आ, हमने तहकीकात की थोड़ी बहुत, क्योंकि जम्मू कश्मीर में आता जाता रहा हूँ, जम्मू कश्मीर पर काम मैंने किया है, तो जो अपने संपर्कों से मेरी जानकारी थी शुरू में ही कि शुरू के दौर में ही इसको कम्युनलाइज किया जाने लगा था।
और असल कहानी की पड़ताल वहाँ के मीडिया भी नहीं नहीं की। सबसे दुखद बात यह है, ठीक है सियासतदान जिस तरह के हैं उस तरह के हैं, लेकिन मीडिया ने भी पड़ताल स्थानीय मीडिया ने नहीं की। कुछ एक अखबारों ने कुछ खबरें छापी ठीक ठाक, लेकिन उसमें जो एंगल था फॉरेस्ट लैंड का, देखिए जम्मू कश्मीर एक ऐसा स्टेट है जहाँ फॉरेस्ट एक्ट लागू नहीं है। वहाँ हम सब कुछ लागू करने की बात करते हैं, लेकिन जो ज़रूरी कानून है उनको लागू नहीं करते। तो उसकी वजह से जो जम्मू के आसपास की ज़मीनें हैं वो बकरवाल लोग, गुजर लोग, जहाँ उनके स्थायी बंदोबस्त रहे हैं, जहाँ वो रहते रहे, इनको खदेड़ करके और जो लैंड माफिया है या बड़े-बड़े प्रॉपर्टी डीलर हैं, बिल्डर हैं, वो कब्जा करते रहे हैं। मैं नहीं जानता कि इस घटना में उस पहलू का कितना एंगल है, यह भी एक पड़ताल का विषय है। लेकिन जिस तरह से क्राइम हुआ, उस लड़की को किडनैप किया गया, एक परिसर में रखा गया जो धार्मिक परिसर है, बार-बार लोगों को बुला बुला कर गैंग रेप कराया गया, किया गया और फिर उसकी अल्टीमेटली हत्या कर दी गई। एक छोटी सी बच्ची। क्रूरता की सीमा आ, मतलब मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा कुछ नहीं हो सकती है। लेकिन इसके बाद भी जो जो संगठन का आपने नाम लिया जम्मू में, जो जाहिर है BJP समर्थित है, RSS समर्थक समर्थित है, वो भगवा और तिरंगे को मिलाकर जुलूस निकालना शुरू किया कि आप इनको नहीं फंसा सकते, ये गलत है। जो सारा पुलिस इन्वेस्टिगेशन में है और पुलिस किसी एक रिलीजन से जुड़े लोगों की पुलिस नहीं है, है? उस पुलिस के इन्वेस्टिगेशन को आप चैलेंज कर रहे हैं। और उसके बाद वकील जो थे अभी दो दिन पहले चार्जशीट जब दाखिल करने जा रही थी पुलिस, उस वक्त रास्ता रोक रहे जबरन। मुझे लगता है कि स्टेट का पूरी तरह से, जैसे हमारे धर्म निरपेक्ष जिसे कहते हैं, सेकुलर स्टेट कहते हैं, उस पर धर्मांधता का, उस पर इन मठाधीशों का, कम्युनल फासिस्टों का जैसे लगता है कि स्टेट पर कब्जा हो गया है और स्टेट के संविधान में सेकुलर होने की पूरी धारणा को क्षत विक्षत कर दिया गया है, तहस नहस कर दिया गया है। कठुआ की घटना यही हमें बताती है।
उन्नाव पे आते हैं, एक लड़की का के साथ बलात्कार होता है, उसके पिता की कस्टडी में हत्या होती है। BJP एमएलए के ऊपर आरोप है, पर सरकार ने चुप्पी साध रखी है इस पूरे मामले में। कहने को एसआईटी बनाई है, पर एमएलए वीडियोस एमएलए के बाहर आ रहे हैं और वो गर्व से कह रहे हैं कि क्या होगा मेरा। इस तरीके की बातें देखने को मिल रही हैं। और जबकि यूपी में लगातार अगर हम देखें, हमने इस पर चर्चा भी की है कि किस तरीके से क्राइम और लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो है वो काफ़ी ख़राब है। तो क्या अगर आप भाजपा से हैं तो आपके ऊपर कोई कार्यवाही की ही नहीं जाएगी? क्योंकि लगातार ऐसे हमें कई इंसिडेंट्स देखने को मिल रहे हैं।
देखिए, एक हाँ, मैं ये नहीं कह रहा हूँ और कोई मैं एक इंडिविजुअल की तरफ से ये बात नहीं है, ये भारत की मौजूदा सरकार का अपना आंकड़ा मैं आपके सामने पेश कर रहा हूँ आपके सवाल का जवाब देने से पहले कि एनसीआरबी के आंकड़े के मुताबिक इस वक्त जो है, जो लेटेस्ट उनका आंकड़ा है, और जाहिर है ये ट्रेंड 2017-18 में भी वही दिख रहा है कि भारत के पाँच ऐसे स्टेट हैं जो चार तो पूरी तरह भाजपा कंट्रोल्ड हैं, भाजपा शासित हैं, और एक जो है भाजपा वहाँ सत्तारूढ़ दल में हिस्सेदार है, सत्तारूढ़ गठबंधन में, वो बिहार है। ये चार पाँच state, number one Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, Haryana and Rajasthan, ये सभी स्टेट्स में इस वक्त दलितों पर अत्याचार लगातार बढ़ रहे हैं। महिलाओं के खिलाफ बलात्कार के मामले लगातार बढ़ रहे हैं। गैंग रेप के मामले में इस देश का कृषि क्षेत्र में प्रगतिशील राज्य कहा जाने वाला हरियाणा अव्वल हो गया है गैंग रेप में। और रेप के मामले में जो आंकड़े थोड़े दूसरे स्टेट से कम हैं हरियाणा के, उसकी वजह है कि वो रिकॉर्ड नहीं हो रहे हैं थाने में। गैंग रेप रिकॉर्ड हो जाता है क्योंकि बहुत ही भयानक स्थिति होती है तो लड़की अपने को छुपाती नहीं है। दूसरे जो लोग हैं, सामंती एक सोच की वजह से, सामंती मूल्यों की वजह से कई जगह गरीब घरों में लड़के लोग जो हैं छुपाते हैं इन चीज़ों को। ये भी हमारे देश की एक अजीब विडम्बना है। तो ये जो चार पाँच स्टेट है जिसमें मध्य प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, उत्तर प्रदेश और बिहार, ये दलित उत्पीड़न और महिला उत्पीड़न दोनों के लिए इस समय सबसे ऊपर है। अब मेरा ये कहना है कि उन्नाव की घटना को अगर आप देखें, उन्नाव की घटना में सीधे भारतीय जनता पार्टी के एक नेता, एक विधायक के परिवार की पूरी संलिप्तता है। मैं निजी तौर पे चूंकि इन्वेस्टिगेशन नहीं किया हूं, इसलिए मैं ये नहीं कह सकता कि विधायक इन्वॉल्व है या नहीं है, लेकिन बलात्कार का कानून क्या कहता है?
है या नहीं?
जो कानूनी, जो कानून कहता है और उसमें जो संशोधन बाद के दिनों में हुआ उसके मुतल्लिक भारत सरकार क्या, उत्तर प्रदेश सरकार क्या, हमारे कानून की सभी मशीनरी का ये फ़र्ज है कि अगर लड़की कंप्लेन कर रही है कि अमुक व्यक्ति ने उसके साथ बलात्कार किया है तो उसकी तत्काल पड़ताल के बाद गिरफ्तारी होनी चाहिए। वो दोषी है कि नहीं है ये मेरा काम नहीं है बताना, ये अदालत का काम है और अदालत सजा देगी। ये मेरा काम नहीं है कि उसको फांसी हो कि उसको आजीवन कारावास हो, क्या उसको हो। लेकिन जो प्रोसेस पूरी करनी चाहिए थी उत्तर प्रदेश सरकार ने उसको पूरी नहीं होने दी, और वो थी विधायक की तत्काल गिरफ्तारी। दस महीने का मामला है, आठ महीने का, और लगातार वो लड़की कह रही है, उसके भाई का जो नाम, उसके विधायक के भाई का नाम स्वयं जो उसके पिता हैं मरने से पहले वो बाकायदे वो, वो रिकॉर्डेड है, उन्होंने नाम लिया है कि उसने मुझे मारा, और कहाँ मारा? पुलिस की मौजूदगी में। आपने पुलिस को सिर्फ वहाँ से तबादला किया है आप या या, या सस्पेंड किया। मुझे लगता है कि पूरे थाने में जितने उस समय पदाधिकारी थे सबको गिरफ्तार करना चाहिए था और सब पर 302 का दफा लगाया जाना चाहिए था। ये कुछ भी नहीं हुआ है। तो मेरा ये मानना है कि उन्नाव की घटना में शर्मनाक ढंग से लिपापोती, क्योंकि कल मैं टेलीविज़न चैनलों को देख रहा था, टीवी चैनलों पर भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता आकर रेप के और, और मर्डर के अभियुक्तों का बचाव कर रहे थे, और आप कह रहे हैं कि अच्छे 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 दिन आएंगे, अच्छा शासन आएगा।
और वो एक बड़ा स्लोगन दिया था कि बहुत हुआ महिलाओं पे अत्याचार, अब की अब की बार भाजपा सरकार।
चाचा जी जी, तो ये बेटी बचाओ और महिलाओं पर अत्याचार को ख़त्म करके भाजपा सरकार लाओ। आई मीन जिस तरह का खोखलापन इस सरकार ने दिखाया है, मुझे लगता है कि आज़ादी के बाद सचमुच ऐसी कोई भयावह तस्वीर शासन की नहीं आई थी। मैं तो कह रहा हूँ कि एनडीए की सरकार पहले भी एक बार थी, उसने भी बहुत सारे कुकर्म किए होंगे, लेकिन इस तरह की स्थिति मैंने कभी नहीं देखी।
इन इंसिडेंट्स के साथ एक चीज़ जो हमें हमारे सामने है वो ये है कि एक समाज के बड़े हिस्से का भी सांप्रदायिकरण इन इन मुद्दों के ज़रिए किया जा रहा है। तिरंगा यात्राएं तो निकाली जा ही रही हैं और तिरंगा के नाम पे आप कुछ भी कर सकते हैं, ऐसी भी धारणा बना दी गई है। पर अगर हम इसे 2012 के गैंग रेप इंसिडेंट के साथ कंपेयर करें तो पूरी दिल्ली में लोग सड़कों पे उतर आए, देश भर में लोग सड़कों पे उतर आए इसके खिलाफ। पर यही ये दो बड़े इंसिडेंट्स होते हैं और उसी लेवल के जघन्य अपराध है। चुप्पी है समाज में, मीडिया में चुप्पी है। तो क्या हम कि, हमारा देश किस तरफ बढ़ रहा है, अगर हम ये एक बड़ा सवाल हमारे सामने है।
देखिए, बहुत वाजिब सवाल है और इस जवाब इस सवाल का कोई बहुत सीधा जवाब नहीं है। लेकिन मैं जो एक मीडिया पर्सन के नाते मैं सियासतदानों को या जो और तंजीमें हैं उनको इस पर लाने के बजाय मैं पहले सबसे पहले मैं मीडिया को लाता हूँ इस जवाब जवाब में कि देखिए, किसी भी हमारे जैसे समाज में जो वहाँ का मीडिया है, एक वाइब्रेंट मीडिया जिसे कल्पना करते हैं हम डेमोक्रेसी में, उसका बहुत बड़ा रोल है। मुझे लगता है कि इस वक्त जो देश का मीडिया का बड़ा हिस्सा है, विथ फ्यू एक्सेप्शंस, <clears throat> वह पूरी तरह आ, सत्ता संरचना के साथ, सत्ता संरचना की जो संस्कृति है, जो उसका सोच है, जो उसकी बुनावट है, जिस तरह का मानस वो क्रिएट करना चाहती है पूरे समाज का, आई थिंक उसका साथ दे रहा है भारत का मीडिया। भारत का मीडिया जैसे एक कहा जाता है ना, मैं दुनिया भर में प्रसिद्ध है वो चॉम्स्की की लाइन, मैन्युफैक्चरिंग द कंसेंट. तो मुझे लगता है कि वो सिर्फ कंसेंट ही नहीं बल्कि पूरी की पूरी मानसिकता तैयार कर रहा है। और ये जो आप पूछ रहे हैं सांप्रदायिकता या कम्युनलाइज करना इन चीज़ों को, लोगों के दिमागों में जहर भरना, उसमें हमारे देश के प्राइवेट चैनलों का बहुत बड़ा योगदान है। और ये महज संयोग नहीं है कि प्राइवेट चैनलों को इस देश में सर्वाधिक लाइसेंस पहले अटल बिहारी वाजपेयी की एनडीए सरकार ने दिया और इस वक्त मोदी जी की सरकार। तो भारी पैमाने पर जो चैनल, आई मीन कौन कौन से चैनल हैं और क्या क्या वो दिखाते हैं। आप आप फेक न्यूज़ को कंट्रोल करने के लिए दस मेंबर की कमेटी बना रही हैं, आप बना रही हैं कि आप जो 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 वेबसाइट्स हैं, जो न्यूज़ पोर्टल्स हैं, यूट्यूब चैनल पर जो प्रोग्राम पेश कर रहे हैं लोग अपना, उनको आप कैसे कंट्रोल करें, क्योंकि असहमति की आवाज़ें उठ रही हैं वहाँ, मानवीय और संवेदना के स्तर पर बहुत सारी अच्छी चीज़ें वहाँ आ रही हैं, लेकिन आप जो धुआंधार सांप्रदायिक, अमानवीय, अलोकतांत्रिक जो दुष्प्रचार टेलीविज़न चैनलों के जरिए चल रहा है, प्राइवेट चैनलों के जरिए, उसको आप रोकने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है।
What kind of self regulation they have? आप देखिए एक चैनल का जो सीईओ है वो केरल से लेकर के और बंगाल तक और बिहार तक पदयात्रा निकालता है और गाड़ियों पे चलता है, कभी हवाई जहाज़ पे चलता है और जाकर चीज़ों को कम्युनलाइज करता है। और वो चैनल का, प्राइवेट चैनल का जिसका नाम सुदर्शन है, उसका वो सीईओ है, उसका संपादक है। आई मीन कल्पना आप कर सकते हैं कि कोई संपादक ये काम करेगा जो एक काम एक ज, एक ज़माने में आडवाणी जी कर रहे थे रथ यात्रा निकाल कर, आप पूरे यात्रा निकाल रहे हैं। ये मीडिया का काम है। मीडिया का काम सूचना देना है, मीडिया का काम ज्ञान में लोगों की हिस्सेदारी बढ़ाना है, एम्पावर करना है नॉलेज से। तो ये मुझे लगता है प्राइवेट चैनलों ने इस देश में जो कम्युनल एजेंडा एक पॉलिटिकल प्रोसेस या एक पॉलिटिकल पार्टी का है उसको एडॉप्ट किया है और भारी संख्या में न्यूज़ रूम में इस तरह के एलिमेंट स्वयं इंजेक्ट किए गए हैं, घुसाए गए हैं। ये बिल्कुल सायास प्रयास है, ये अनायास नहीं है। तो एक ये है। दूसरा जो बहुत संक्षेप में अगर मैं कहूँ कि जो सियासत जो अपने देश की है उसका जो अंदाज है वो भी काफ़ी पहले से बदला हुआ है और एक बड़ा हिस्सा चूँकि समाज में इस तरह की चीज़ों को स्थापित कर दिया गया है तो वो डिफेंसिव हो गया है। खासकर जैसे अब कांग्रेस जैसी पॉलिटिकल पार्टी जो है, बड़ी पार्टी रही है, सेकुलर डेमोक्रेसी के प्रति वो अपना कमिटमेंट जाहिर करती है, लेकिन वो अनेक मुद्दों पर डिफेंसिव आज दिखाई देती है। ऐसा लगता है कि वो संवैधानिक मूल्यों के हिसाब से अगर कोई काम करेगी तो लगता है कि उसका वोट बैंक कमज़ोर हो जाएगा।
कांग्रेस के खुद के नेता जो हैं वो इन रैलियों में कई बार पाए जा रहे हैं।
जी हाँ, पाए जाते हैं। तो ये एक बड़ी खतरनाक स्थिति है कि जो मेन अपोजिशन पार्टी है वह भी सेकुलर डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज़ हैं उसको लेकर कंसिस्टेंट नहीं है। तो मुझे लगता है कि ये एक बड़ी जिम्मेदारी है इस देश के लेफ्ट मूवमेंट पर और साथ में जो और सेकुलर डेमोक्रेटिक फोर्सेज हैं कि कैसे वो अपने सांगठनिक जो जो उन लोगों की सांगठनिक स्थिति है उसको और एक्सपेंड करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ग्रास रूट लेवल पर ले जाएं और विद्यालयों के जरिए, स्टडी सर्किल के जरिए, पदयात्राओं के जरिए कुछ नए ढंग के प्रयोग किए जाने चाहिए। मुझे लगता है आज ज़रूरत यह है, क्योंकि इतने विद्यालय खोल रखे हैं सरस्वती शिशु मंदिर के नाम पर RSS ने कि वहाँ पर जिस तरह की चीज़ें प्रचारित और आ, आ, प्रसारित की जा रही हैं उनको काउंटर करने में आप सोचिए कि कितना वक्त लग सकता है उन लोगों को जो संवैधानिक मूल्यों में यकीन करते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है जिस पर बड़े सांस्कृतिक आंदोलन की ज़रूरत है, बड़े राजनीतिक अभियान की ज़रूरत है।
ये बहुत ही महत्वपूर्ण बात आपने कही कि जो विचारों की लड़ाई है वो वैचारिक लेवल पे ही जाके लड़ना होगा। अगर वो स्कूल खोल रहे हैं तो उस लेवल पे जाके लोगों से बातचीत करनी होगी और शायद तभी ये जो ट्रेंड हमें देखने को मिला है इसे कंट्रोल किया जा सकता है। शुक्रिया उर्मिलेश, अगले हफ्ते फिर हम एक नए मुद्दे के साथ आपके साथ वापस फिर जुड़ेंगे। धन्यवाद। न्यूज़क्लिक देखने के लिए धन्यवाद।